नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही न्यूज़ चैनल में। डेली न्यूज़ अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, रुक करते हैं पहली खबर की तरफ। पहलवान सुशील कुमार पर एक लाख रुपए का इनाम हत्या के मामले में तलाश रही है दिल्ली पुलिस। दिल्ली पुलिस ने छत्रसाल स्टेडियम में पहलवान सागर राणा की हत्या के मामले में ओलंपिक पदक विजेता पहलवान सुशील कुमार पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। सुशील कुमार फरार है और उनकी सूचना देने के लिए दिल्ली पुलिस ने एक लाख रुपए का इनाम रखा है। उनके साथ अजय पर भी पचास हजार रुपये का इनाम रखा गया है। सुशील कुमार ने दिल्ली की अदालत में अग्रिम जमानत के लिए अर्जी भी दी है, जिस पर कल सुनवाई की जाएगी। दिल्ली की कोर्ट ने छत्रसाल स्टेडियम विवाद मामले में दो बार के ओलंपिक पदक विजेता पहलवान सुशील कुमार और छह अन्य लोगों के खिलाफ दो दिन पहले गैर जमानती वारंट जारी किया था। इस विवाद में एक पहलवान की मौत हो गई थी। पुलिस ने इस बात की जानकारी खुद ही दी है। इससे कुछ दिन पहले इसी मामले में सुशील कुमार के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया था, ताकि वो देश छोड़कर भागने की कोशिश न कर सके। दरअसल सुशील कुमार का नाम भी एफआईआर में दर्ज है और वो फरार है। उसे पकड़ने के प्रयास किए जा रहे हैं। साथ ही कहा कि सुशील को पकड़ने के लिए दिल्ली एनसीआर और पड़ोसी राज्यों में छापे भी मारे गए हैं। पीड़ितों का आरोप है कि झगड़े के समय सुशील वहां मौजूद था। पिछले मंगलवार को उत्तरी दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में हुए विवाद में 23 साल के सागर और उसके दो दोस्तों की कथित तौर पर कुछ अन्य पहलवानों ने बुरी तरह से पिटाई की थी, जिसमें उसकी मौत हो गई थी। दिल्ली पुलिस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया था कि हमने अदालत से पहलवान सुशील कुमार और अन्य छह आरोपियों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी करने का अनुरोध किया था। इसे कोर्ट ने स्वीकार कर लिया था। इन सभी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किए गए हैं। पिछले रविवार की शाम एक लुकआउट नोटिस भी जारी किया गया था। पुलिस ने इस मामले में पीड़ितों के बयान पहले ही दर्ज कर लिए हैं। ये झगड़ा दिल्ली के मॉडल टाउन इलाके में एक फ्लैट खाली करने को लेकर हुआ था।